चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के कुल गन्ना उत्पादन का कितना प्रतिशत उत्तर प्रदेश में पैदा होता है, अर्थात पैदा करता है। तो चलिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भाई इसका आंसर तो आपको दिख रहा है, है ना, सभी का आंसर नहीं दिखता है, याद रखिएगा इसी का आंसर आपको दिख रहा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर हो जाएगा 25 से 40 परसेंट। कितना? 25 से 40 परसेंट होता है, याद रखिए ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर, ठीक है। चलिए आइए, तो देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश में दिया गया है, है ना, इतना परसेंट है। महाराष्ट्र में 20 परसेंट, कर्नाटक में 10 परसेंट, तमिलनाडु में उन्नीस दशमलव बीस परसेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपका कौन सा है? भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? यहाँ पर राइट आंसर क्या बनेगा? तो देखिए आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका डी नंबर उत्तर प्रदेश हो जाएगा। कौन हो जाएगा भाई? उत्तर प्रदेश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, भारत में उत्तर प्रदेश का गन्ना उत्पादन में कौन सा स्थान है? अगर पूछे कौन सा स्थान है तो अभी आपने देखा कि सबसे प्रथम स्थान किसका आता है, तो आपके उत्तर प्रदेश का ही आता है। तो ऑप्शन क्या बनेगा आपका? डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया, उत्तर प्रदेश के प्रमुख उत्पादकों में से एक है। देखो ये क्वेश्चन आपने पढ़ा है इसलिए हम थोड़ा स्पीड में पढ़ा रहे हैं, और भी स्पीड अभी आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, गन्ना हो जाएगा, ठीक है। चलिए यह टॉपिक तो आपने लोगों ने अच्छी तरीके से पढ़ लिया था। अब आइए अगला प्रश्न आपसे दिया गया है कि चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चलिए साथियों जवाब दीजिएगा, और पहली बार जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक भी करें, ठीक है। चलिए चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर आपका चंदौली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये चंदौली हो जाएगा, जो सबसे पुराना अभ्यारण्य है चंदौली आपका है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर है आपके उत्तर प्रदेश में है। कहाँ पर है वैसे ही? तो आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, निम्न वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा उत्तर प्रदेश में स्थित है? यहाँ पर बताइए उत्तर प्रदेश में कौन सा है? तो क्या ये है क्या? खीरनी तो है नहीं है, करेरा भी नहीं है, बोरी भी नहीं है, लेकिन ऑप्शन डी दिया गया है चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर? डी नंबर हो जाएगा, चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? यहाँ पर आंसर को लॉक करना है। तो भाई क्या हो जाएगा आपका आंसर? यहाँ पर हो जाएगा 25 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर, ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। इसको नोट करिएगा कि उत्तर प्रदेश वन निगम कब स्थापित किया गया? 25 नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को स्थापित किया गया। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका कौन? ए नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश में शेर सफारी स्थित है। उत्तर प्रदेश में शेर सफारी जो स्थित है ये कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन दीजिएगा। जो लोग पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, है ना, तो वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा भाई। सभी लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो वही वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहें, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर देखो उत्तर प्रदेश में शेर सफारी पूछा गया है तो आप तुरंत जवाब दे सकते हैं कि आपकी कहाँ पर है शेर सफारी, आपकी इटावा में है, तो ऑप्शन क्या बनेगा, डी नंबर हो जाएगा, शेर सफारी इटावा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में है। अर्थात यहाँ पर बताइएगा कि बाघों के संरक्षण से संबंधित उत्तर प्रदेश में जो स्थल है वो आपका कौन सा है। यहाँ पर देखिए आपका दिया है रस, रस, सरिस्का, फिर दिया है अमनगढ़, फिर दिया है जिम कार्बेट, फिर दिया गया है यहाँ पर आपका पन्ना। अब ये बताइए आपके उत्तर प्रदेश की बात किया गया है तो आप लोग सी नंबर क्यों दे रहे हैं? भाई उत्तर प्रदेश की बात किया है तो जिम कार्बेट तो उत्तराखंड में है ना, उत्तर प्रदेश में थोड़ा है। ये आपका है अमनगढ़ है, क्या है आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा अमनगढ़, ये बिजनौर में है। क्या है आपके जो अमनगढ़ टाइगर रिजर्व है ये बिजनौर में पड़ता है, बिजनौर में, ठीक है, बिजनौर आप लोग जानते होंगे, तो ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ, अगर ये पहले पूछे कि पहला टाइगर रिजर्व आपका कौन सा है तो दुधवा राष्ट्रीय जो लखीमपुर खीरी में है ना। अगर पूछे उत्तर प्रदेश में कि पहला टाइगर रिजर्व कहाँ पर है तो आपका दुधवा टाइगर रिजर्व जो कि लखीमपुर खीरी में है, जो कि आपकी उन्नीस सौ सत्तासी में आपका बना था, ठीक है ना। और जो आपका अमनगढ़ टाइगर रिजर्व है बिजनौर में, इसकी घोषणा 2012 में आपकी हुई थी। तीसरा पीलीभीत में है, जो कि याद रखिए पीलीभीत टाइगर रिजर्व है जो कि आपके 2014 में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जनगणना से संबंधित आपके क्वेश्चन आ गए हैं। देखो हर एक टॉपिक में जो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पूछे गए हैं सब कुछ कवर हो रहा है, ठीक है ना। तो देखिए भारत उत्तर प्रदेश में 2016 में जो शिशु मृत्यु दर थी वो आपकी कितनी थी? तो देखो यहाँ पर ये क्वेश्चन देख सकते हैं 2019 में पूछा गया है, 16 का ये आपका डाटा पूछ लिया है, तो आपका आंसर हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर बी नंबर 43 हो जाएगा। कितना, 43, अर्थात प्रति हजार में कितने, 43 की मृत्यु हो रही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि हाँ अगर क्वेश्चन ये अगला क्वेश्चन आपसे दिया है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद आपका कौन सा है? सर्वाधिक साक्षर जनपद। अब आपको लगता है कि ये सब आता है तो भाई यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। देख सकते हैं 2020 में क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो यहाँ पर देखिए गाजियाबाद है, कानपुर नगर है, लखनऊ है और आपका जौनपुर है। तो आपको हमेशा इसी सम, इसी प्रकार से ही क्वेश्चन मिलता है कि आपका आंसर भी हो जाएगा कानपुर नगर हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। देखिए अगर पूछे उत्तर प्रदेश में, देखिए कानपुर में इतना परसेंट है, ठीक है, लगभग अस्सी परसेंट पहुंच रहा है, और औरैया में सेवेंटी एट है और अस्सी में यहाँ पर कितना है, सेवेंटी एट पॉइंट आपका फोर वन हो जाएगा, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा है गौतम बुद्ध नगर में जो कि अस्सी दशमलव एक दो हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा अंतर है, बहुत ज़्यादा अंतर है नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संबंध में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो भाई जनसंख्या के हिसाब में पूछा है तो जनसंख्या के हिसाब में कौन होगा? तो भैया प्रयागराज का तो आप लोग नाम जानते ही जानते होंगे, है ना। यहाँ पर आंसर ये हो जाएगा इलाहाबाद या प्रयागराज हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का जो वृद्धि है वो आपकी प्रतिशत वृद्धि कितनी है?
चलिए, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का वृद्धि प्रतिशत पूछा गया है तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा बहत्तर नंबर में? चलिए, वृद्धि प्रतिशत अगर आपसे पूछे तो आपको बताना है कितना, बी नंबर जिसका आ रहा है बिल्कुल हो जाएगा बीस दशमलव दो तीन, कितना है भाई? तो आपका आंसर बन जाएगा बीस दशमलव दो तीन आपका इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया है। चलिए यहाँ पर देखो दो तीन पॉइंट आपकी जो कि बहुत जरूरी है कि कुल जनसंख्या आप यहाँ पर ये आपको नोट कर लीजिएगा, हो सकता है कभी एग्जाम में पूछ भी सकता है, ठीक है ना। दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य का औसत जनसंख्या वृद्धि दर होती है आपकी बीस दशमलव दो तीन थी। दो हज़ार एक की जनगणना में यही कितना था, सत्रह दशमलव दो था, ठीक है ना। अगर जनघनत्व पूछता है तो आपका आठ आठ सौ उनतीस हो जाएगा, और अगर पूछता है औसत साक्षरता तो आपको यहाँ पर इतना पर हो जाएगा, और लिंग अनुपात पूछे तो आपको नौ सौ बारह हो जाएगा। तो ये जितना डाटा है इसी डाटा से एक क्वेश्चन बनता है। याद रखिएगा कि ये जो डाटा आपको दिख रहा है ये डाटा से एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट बनता है, तो इसको नोट्स कर लीजिएगा। ये चारों ही पॉइंट इसी प्रकार कॉपी के पहले पन्ने में नोट करिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कह रहा आपसे यहाँ पर कि जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य का भारत में कौन सा स्थान है, तो ये बताइए कि आपका आंसर क्या हो जाएगा। तो प्रथम यहाँ पर जवाब दे रहे हैं भाई प्रथम हो जाएगा, तो बिल्कुल सही है आपका प्रथम हो जाएगा, इसमें कोई टेंशन नहीं लेना है। आगे बढ़ना है, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात पूछा गया है। उत्तर प्रदेश में जो लिंगानुपात है वो आपका कितना है, चौहत्तर नंबर में। चलिए चौहत्तर की अगर हम बात करते हैं तो देखिए आपका यहाँ पर आंसर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर, सी नंबर हो जाएगा 912, बिल्कुल सही है। यहाँ पर लिंगानुपात की बात किया है तो आपका आंसर क्या होगा, सी नंबर हो जाएगा आपका 912। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया, देखिए वही पॉइंट आपको फिर से वही पढ़ना है, हाँ ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है उत्तर प्रदेश, अच्छा ये पॉइंट भी नोट कर लिया करें कभी कभी कि 2001 का जो आपका डाटा भी है तो उसको भी साथ में नोट कर लिया करें, मतलब उसको भी पढ़ लिया करें कि हो सकता है मिलान करने के लिए आ जाए या हो सकता है पुराना डाटा पूछ सकता है, ठीक है, तो इनको भी आप लोग नोट कर लिया करें। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश राज्य में किस जनपद में लिंगानुपात सबसे अधिक है। यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, जौनपुर होगा भाई, जौनपुर। देखिए अब नंबर एक में रहता है, इसके बाद कौन है भाई आपका, आजमगढ़ होगा, फिर इसके बाद देवरिया हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की जो संख्या है, उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है वो आपकी कितनी है, तो अभी अभी हमने आपको पढ़ाया था, है ना, तो बताइए कौन सी हो जाएगी लगभग, लगभग में आपको जाना है, हमने बताया कि पूरा डाटा नहीं लेकिन कुछ ना तो कुछ तो आपको पता होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा यहाँ पर एक सौ उन्नीस, है ना, पाँच सौ इक्यासी, चार सौ सतहत्तर। देखो हम नहीं कहते हैं कि लाख करोड़ में आपको याद रखिए, कुछ मोबाइल नंबर के जैसे याद कर लीजिएगा, दो तीन डाटा मोबाइल नंबर की तरह याद कर लीजिएगा, एक सौ निन्यानवे, पाँच सौ, है ना, पाँच सौ इक्यासी, चार सौ सत्तर, ऐसे दो चार बार पढ़ेंगे थोड़ा बहुत तो दिमाग में याद ही रहेगा ना, फिर इसके बाद ऑप्शन मिलेगा आप लोग लगा देंगे। अगला यहाँ पर पॉइंट देख सकते हैं जो कि अभी बताया गया था, अगर राष्ट्रीय पशु पूछे तो बारहसिंगा, राष्ट्रीय वृक्ष पूछे अशोक हो जाएगा, पक्षी पूछे तो सारस हो जाएगा और क्रौंच हो जाएगा, ठीक है ना। और अगर आपसे ये पूछे कि जो आपकी राष्ट्रीय मछली है, बताइए उत्तर प्रदेश की राष्ट्रीय मछली कौन है, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन आप लोग बताइए अगर आपको याद हो कि उत्तर प्रदेश की जो मछली है, राष्ट्रीय मछली हो आपकी कौन है, वो क्या हो जाएगा? तो भाई वो क्या होती है? गंगा डॉल्फिन मत लगाइएगा क्योंकि वो भारत की होती है, लेकिन उत्तर प्रदेश की अगर पूछ ले तब क्या बताएँगे? तो आप लोग बताएँगे चीतल। क्या होता है भाई? चीतल होता है, चीतल, ठीक है, चीतल होता है, याद रखिएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की आबादी क्या थी? चलिए बताइएगा क्या हो जाएगा, उत्तर प्रदेश की जो आपकी आबादी थी वो आपकी कितनी थी? तो यहाँ पर लगभग देख सकते हैं, अभी आपने 119 पढ़ा था, है ना, एक सौ निन्यानवे पढ़ा था, मतलब उसी के अकॉर्डिंग आप लोग पहुँच जाएँगे कितना, लगभग आपका 200 मिलियन, कितना 200 मिलियन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा राइट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सर्वाधिक है? अगर जनसंख्या आपसे पूछा है कि सर्वाधिक जनसंख्या जो होगी वो आपकी कहाँ की होगी, यहाँ पर जवाब दीजिएगा। तो अभी आपने पढ़ा कि आपका जब भी ऐसा पॉइंट मिले तो भाई इलाहाबाद आपको पहुँचना है। कहाँ पर? इलाहाबाद अर्थात प्रयागराज ऑप्शन बनेगा, ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखिए, आपका क्वेश्चन ग्राम विकास अधिकारी में भी क्वेश्चन पूछा गया था ना, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन सरल पूछे नहीं आते, लगभग होता है वही सब कुछ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, हाँ कुछ पॉइंट यहाँ से पढ़ लीजिएगा कि 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला इलाहाबाद है और सबसे कम जनसंख्या वाला आपका कौन है? महोबा है। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व की बात करें तो गाजियाबाद और सबसे कम जनसंख्या घनत्व बात करें तो आपका ललितपुर है। तो ये चार डाटा भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्र में रहती है? ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है, यहाँ पर आपको बताना है। चलिए तो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा? बी नंबर। देखिए ऑप्शन आ रहा है बी नंबर, लेकिन आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। यहाँ पर पूछा गया है क्या, आपसे पूछा है आबादी पूछा है, साक्षरता नहीं पूछा है। क्या भाई साक्षरता नहीं पूछा है, यहाँ पर पूछा है कि आपकी जो आबादी है ग्रामीण एरिया वाली वो कितनी है, तो ऑप्शन क्या होगा, डी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया उत्तर प्रदेश का भारत, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है और जनगणना 2011 तक दी गई संख्या के अनुसार इसकी जो आबादी है घनत्व में कितनी थी, अर्थात जनसंख्या घनत्व आपसे पूछ लिया गया है। अब आप बताइए जनसंख्या घनत्व इनमें से क्या हो जाएगा, तो अभी आपने पढ़ा क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा आठ सौ उनतीस हो जाएगा, ठीक है, आठ सौ उनतीस। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देखिए दिया गया है जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश भारत के राज्यों में किस स्थान पर आपका है। ये मत कहिए क्वेश्चन बहुत सरल है, ये कहिए कि ये क्वेश्चन तो हमेशा आता है, है ना। अब पता नहीं आयोग ऐसे इतना सरल क्वेश्चन कैसे दे देता है जबकि पढ़ा होता है। उसका मतलब ये है कि आयोग समझता है कि बच्चे को कुछ नहीं आता है, और बिल्कुल सही बात है, बच्चे कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको ये छोटी सी बात नहीं याद रहती है ना, छोटी सी ये चीज़ याद नहीं रहती है। तो देखिए यहाँ पर जो कि आपका हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर चौथा हो जाएगा, बी नंबर आपका हो जाएगा, चौथे स्थान पर आपका है, ठीक है। तो चलिए बताइए यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा बिहार में कम पढ़ी लिखी महिलाएँ हैं, है ना, और जो आपके मतलब कह सकते हैं यहाँ पर जो अगर ज़्यादा पूछ ले तो भाई वो आपके कानपुर में, वो भी कहाँ पर, उत्तर प्रदेश के कानपुर में है, जो कि पढ़ी लिखी महिलाएं आपकी हैं, ठीक है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, जी हाँ ये क्वेश्चन पूछे हुए हैं, पूरे क्वेश्चन आपके पूछे हुए आपके हैं। अगला क्वेश्चन दिया उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की जो साक्षरता दर है वो आपकी क्या है। अब बताइए साक्षरता दर आपसे पूछा गया लखनऊ की, तो भाई कानपुर के बाद लखनऊ का नंबर आता है तो लगभग वहाँ पर ठीक ठाक पढ़े लिखे होंगे कि नहीं होंगे, वहाँ भी पढ़े लिखे होंगे। मतलब यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर कोई नहीं दिया, लेकिन फिर भी अगर आप ऑप्शन के अनुसार पहुंचेंगे तो देख लीजिए ये आपका दिया गया है आपका कौन सा, यहाँ पर 77 पॉइंट आपका टू नाइन दिया है, 77.29 जो आपका है ये आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया, वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश राज्य की जनसंख्या घनत्व है वो आपकी कौन सी है? ये बताइए, जनघनत्व तो पूछा गया है तो आप लोग तुरंत जवाब दे सकते हैं कि हाँ जी सर, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, 828 दिया है, लेकिन 828 वाला ऑप्शन आपको करना है, लेकिन होता कितना है तो आपका आठ सौ उनतीस होता है। कितना होता है? आठ सौ उनतीस होता है, है ना। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल लिंगानुपात पूछा गया है, बाल लिंगानुपात इनमें से क्या हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पर बाल लिंगानुपात पूछा है तो आपको तुरंत जवाब देना है कितना, यहाँ पर आपका 902 कितना है भाई, 902 है, तो ऑप्शन क्या बनेगा, डी नंबर 902 हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है खनिज उद्योग से आपसे क्वेश्चन आपके आगे हैं। चलिए बताइएगा कि भारत में सॉफ्टवेयर निर्यात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का जो स्थान है वो आपका कौन सा है? ये बताइएगा कि भारत में सॉफ्टवेयर निर्यात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का जो स्थान रखता है ये कौन सा स्थान रखता है, यहाँ पर आंसर देना है आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। तो चलिए देखिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, दूसरा स्थान रखता है। क्या आंसर आपका बी हो जाएगा, दूसरा स्थान यहाँ पर रखता है, जो कि सॉफ्टवेयर के निर्यात के हिसाब से जो उत्तर प्रदेश है। अगला प्रश्न आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश राज्य में शहर पीतल के बर्तन और हस्तशिल्प के लिए प्रसिद्ध है। अर्थात जो आपका शहर है कौन, जो पीतल के लिए और पीतल से संबंधित जो भी आपकी वस्तुएं होती हैं, हस्तशिल्प होती हैं, तो उनका निर्माण करता है कौन? तो भाई यहाँ पर पीतल दिया है तो आप लोगों को तुरंत जवाब देना है कि सर पीतल के लिए जाना जाता है कौन, तो आपका मुरादाबाद। तो ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर आंसर हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर आंसर होगा मुरादाबाद हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। हाँ यहाँ पर देख लीजिएगा, मुरादाबाद की बात करें पीतल के बर्तन और आपके हस्तशिल्प। और अगला दिया है सहारनपुर लोहे के बाट होते हैं, आगरा में मिट्टी खिलौने मिलते हैं, और लखनऊ की बात करें तो जायदानी, जरजो, जरदोजी, चिकनकारी ये आपके प्रसिद्ध हैं। ठीक है, अगला प्रश्न दिया गया है, उत्तर प्रदेश में भारतीय वाणिज्यिक एवं उद्योग मंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उत्तर प्रदेश में भारतीय वाणिज्यिक एवं उद्योग मंडल की जो स्थापना की गई थी वो आपका कब की गई थी? अट्ठासी का ऑप्शन को लॉक करना है। तो देखिए अट्ठासी नंबर की अगर हम बात करते हैं तो आपका उन्नीस सौ चौरानवे हो जाएगा, बी नंबर उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया है उत्तर प्रदेश राज्य में विशेष आर्थिक क्षेत्र जो आपके हैं वो कितने हैं? चलिए 2020 में क्वेश्चन आपका पूछा गया है, उत्तर प्रदेश राज्य में विशेष आर्थिक क्षेत्र जो विद्यमान है वो आपके कितने हैं, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? चलिए तो यहाँ पर आंसर आ रहा है डी नंबर, बिल्कुल सही है डी नंबर भाई, बिल्कुल सही आया है डी नंबर आपके 19 है। कितने भाई? 19 है, याद रखिएगा। वर्तमान में तो अब आपके 20 हो चुके हैं। ठीक है, अब वर्तमान में कितने हो गए हैं? अब आपके 20 हो चुके हैं, याद रखिएगा। अब वर्तमान में 20 हो गए हैं, लेकिन ऑप्शन ही आपको नहीं मिलेगा जल्दी। जब ऑप्शन मिलता है तो आपका आंसर क्या बताना है, यहाँ पर देख सकते लिखा भी है वर्तमान में 20 आपके यहाँ पर हो गए हैं। ठीक है, तो इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, अगर एग्जाम में मिल जाए तो आप लोग लगा दीजिए, नहीं तो आंसर आपका उन्नीस तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे हैं मथुरा, डिगबोई और पानीपत के में परिष्करण शालाएं किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? मथुरा, डिगबोई और पानीपत में परिष्करण शालाएं किसके द्वारा स्थापित की गई हैं? मतलब ये कौन सी आपकी कह सकते लिमिटेड आपकी है, कारपोरेशन लिमिटेड है, बताइए कौन हो जाएगा। चलिए मथुरा का नाम आया है तो हो सकता है कि आप तुरंत जवाब दे सकते हैं, थोड़ा बहुत तो गेस लगा ही सकते हैं। चलिए लेकिन फिर भी याद रखिए यहाँ पर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन आपको बताया था, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा यहाँ पर स्थापित की गई हैं। तो याद रखिए यहाँ पर आंसर क्या होगा, सी नंबर होगा, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड आपका हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर बेराइट तथा एंड्रालुसाइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? यहाँ पर बताइएगा बेराइट और एंड्रासुलाइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास ऑप्शन है और इसका राइट आंसर क्या बनेगा, राइट आंसर आपका सी हो जाएगा सोनभद्र में। अर्थात ये जो आपके खनिज अयस्क हैं बेराइट और एंड्रासुलाइट ये पाए जाते हैं सोनभद्र में पाए जाते हैं। ठीक है, तो देखिए इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, इसका ले लीजिए, यहीं से आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। देखिए सोनभद्र में डोलोमाइट, बेराइट, एंड्रासुलाइट, पायराइट ये सभी जितने हैं वो आपके कहाँ मिलते हैं, आपके सोनभद्र में। मिर्जापुर में हीरा मिलता है, याद रखिएगा, है ना। और अब साथ में यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी यही मिल जाता है एंड्रासुलाइट। ठीक है, बांदा में मिलता है तो बांदा में देखिए आपका हीरा यहाँ पर भी मिलता है। ठीक है, गेरू मिलती है तो बांदा आपको जाना जाता है, गेरू के लिए काफी जाना जाता है। ठीक है, और यहाँ पर प्रयागराज जो जाना जाता है तो आपकी कांच के बालू के लिए जाना जाता है, प्रयागराज कांच के बालू के लिए बहुत जाना जाता है। ललितपुर जो जाना जाता है यूरेनियम के लिए बहुत जाना जाता है। ठीक है, तांबे के लिए जाना जाता है, मतलब जो ज्यादा पूछा जाता है उसी पर हम गोला कर रहे हैं। और अगर झांसी की बात करें तो झांसी में क्या होता है भाई, झांसी में ये जो आपका है कौन, जिप्सम हो गया और आपकी सिलखड़ी आपका हो गया, ये आपके होते हैं। ठीक है, चलिए थोड़ा बहुत तो याद ही रहेगा अगर हम यहाँ पर निशान लगाते हैं, थोड़ा तो दिमाग लगाओगे ही। अगला, उत्तर प्रदेश का सहारनपुर शहर निम्नलिखित में से किस कला शिल्प के लिए विश्व प्रसिद्ध है? आप पूछा गया है सहारनपुर, और सहारनपुर की अगर हम बात करें तो आप कहेंगे कि लकड़ी पर जब नक्काशी की जाती है बहुत सहार कर की जाती है। क्या लकड़ी पर जब नक्काशी की जाती है, डिजाइन की जाती है तो बहुत सहारना पड़ता है, सहारा देना पड़ता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर, लकड़ी पर नक्काशी हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए चूड़ी की अगर हम बात करते हैं तो आपका फिरोजाबाद, कालीन उद्योग आपका भदोही है ना, इत्र और सुगंध उद्योग तो आपकी कन्नौज हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर को सुहाग नगरी कहा जाता है और यह शहर कांच की चूड़ी बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो भाई सुहाग नगरी के नाम से जानते हैं, किसे जानते हैं? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर फिरोजाबाद। तो आंसर बन जाएगा ए नंबर, वही फिरोजाबाद को कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है ना। और यहाँ पर पूछे कि फिरोजाबाद जिले का मुख्यालय क्या है तो वही फिरोजाबाद ही रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर निम्नलिखित में से किस हथकरघा हैंडलूम उत्पादन केंद्रों के लिए प्रसिद्ध है? मतलब जो उत्तर प्रदेश है, है ना, उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश शहर का जो लखनऊ, उत्तर प्रदेश का जो लखनऊ शहर है वो किस हथकरघा या हैंडलूम उत्पादन केंद्रों के लिए प्रसिद्ध है? आ, खड़ी प्रिंटिंग या साड़ी, चिकनकारी या जरी के कपड़े। यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, यहाँ पर इसका आंसर क्या हो सकता है? तो देखिए इसका राइट आंसर यहाँ पर आपका बनेगा, आप कंकर बनेगा आंसर कौन सा भाई? सी नंबर चिकनकारी है। क्या भाई? चिकनकारी, मतलब चिकनकारी क्या होती है? हस्तकला होती है, अर्थात कपड़े पर जो डिजाइन होती है, है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, चिकन कारीगरी होता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। और यहाँ पर कढ़ाई वगैरह होते हैं ना कपड़े में, वही होता है। और देख सकते हैं चिकन शैली में छत्तीस प्रकार की शैलियाँ होती हैं, कपड़े में जो डिजाइन की जाती हैं छत्तीस प्रकार से यहाँ पर लखनऊ में होता है जो डिजाइनिंग होती है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखो दे दिया है वही चीज कि उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर चिकनकारी साड़ियाँ का सुंदर कढ़ाई वाली साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। तो सिंपल सा आंसर आप तुरंत जवाब दोगे कि सर इसका आंसर हो जाएगा कौन सा भाई, कहाँ पर है? यहाँ पर आंसर कौन सा हो जाएगा? आ, आपका आंसर हो जाएगा कौन सा? मुरादाबाद। कहाँ दिया है ऑप्शन? लखनऊ है तो भाई चिकनकारी ऑप्शन कौन हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा, लखनऊ हो जाएगा, है ना, लखनऊ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश का शहर फिरोजाबाद निम्नलिखित में से किस उद्योग के लिए जाना जाता है? फिरोजाबाद पूछा गया है, यहाँ पर फिरोजाबाद पूछा है तो भाई फिरोजाबाद किसके लिए होता है? फिरोजाबाद किसके लिए जाना जाता है? तो छानवे का आंसर क्या होगा? तो भैया अभी अभी हमने बताया था कांच के लिए, तो ऑप्शन क्या होगा? सी नंबर कांच के लिए। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है कि आपका आंसर क्वेश्चन उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय रेल की कोच निर्माण इकाई आधुनिक rail coach factory modern coach factory स्थित है? अब ये कौन सा यहाँ पर जो आपकी रेल कोच फैक्ट्री की इकाई लगी है, है ना, तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या बनेगा। चलिए आंसर देना है, इसका राइट आंसर क्या बनेगा। चलिए कुछ लोग जवाब दे रहे हैं रायबरेली। अच्छा भैया, तो रायबरेली लगा दें आंसर, बिल्कुल सही है, रायबरेली इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में वह कौन सा एकमात्र क्षेत्र है जहाँ पर तांबा पाया जाता है।
इस क्वेश्चन का जवाब देना है कि वह एकमात्र क्षेत्र बताइए उत्तर प्रदेश में जहाँ तांबा पाया जाता है। तो देख सकते हैं काफी लोग जवाब दे रहे हैं तांबे के बारे में। यहाँ पर ललितपुर जो कि ऑप्शन आपका आ रहा है, आपका सी नंबर यहाँ पर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? सी नंबर जिसका आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा, है ना। चलिए सी नंबर हो जाएगा, जो तांबा पाया जाता है कहाँ पर, तो आपके ललितपुर में पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाँ यहाँ पर यह भी पॉइंट याद रखिएगा कि ललितपुर जिले में ही यूरेनियम के सीमित भंडारों को भी क्या की गई है, खोज की गई है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में या इनमें से कौन सा स्थान धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए जाना जाता है। देखिए क्वेश्चन को घुमाया गया है, लेकिन आप लोगों को हमने ये सब कुछ पढ़ा दिया है। अब आप बताइएगा ऐसा कौन सा स्थान है जो धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है। इनमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए राइट आंसर यहाँ पर देखना, सही जवाब आ रहा है, कुछ लोगों ने जवाब दिया भी है। चलिए सी नंबर दे रहे हैं, सी नंबर। देखिए सी नंबर आपका जवाब बिल्कुल से सही हो जाएगा। ये आपका मुरादाबाद, अर्थात ऑप्शन बनेगा सी नंबर आपका मुरादाबाद हो जाएगा, जो जिसे हम लोग पीतल नगरी के नाम से भी जानते हैं ना, तो ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर सी नंबर आपका हो जाएगा। तो याद रखिएगा पीतल उद्योग तथा हार्न एंड ब्रोन क्राफ्ट शिल्प आदि के लिए प्रसिद्ध, जबकि लखनऊ चिकनकारी के लिए है, है ना। वाराणसी हथकरघा के लिए जाना जाता है, खुर्जा आपकी चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए जाना जाता है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के उद्योग बंधु की शाखा संरचना है, उत्तर प्रदेश के उद्योग बंधु शाखा की जो रचना है वो संरचना है वो आपकी कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर तीन है। क्या है भाई? तो आपकी तीन शाखाएँ हैं, तीन शाखाएँ हैं, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, उत्तर प्रदेश राज्य में कौन सा जनपद तेल रिफाइनरीज के लिए आपका प्रसिद्ध है? तो ये बताइए तेल रिफाइनरीज के लिए जो प्रसिद्ध है उत्तर प्रदेश का, ऐसा कौन सा जनपद है? चलिए जवाब दीजिएगा। चलिए मथुरा जवाब आ रहा है डी नंबर, तो आपका जवाब बिल्कुल से हो जाएगा कि आपका मथुरा है, इसका आंसर बनेगा कौन सा, डी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तेल रिफाइनरी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पर आपका आंसर क्या बन जाएगा? चलिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन तेल रिफाइनरी है ना, जो कहाँ पर है, तो आपका मथुरा, इसका भी आंसर बनेगा आपका डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश में एकमात्र तेल रिफाइनरी कहाँ पर स्थित है? तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा, है ना। ये क्वेश्चन देखो लगातार कंटिन्यू पूछा जा रहा है, लगातार पूछा जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, देखिए यहाँ पर आपको इस प्रकार से एक दिया गया है, ऐसे कह रहा है आपसे इसोचंप एक राज्य स्तरीय वाणिज्यिक और उद्योग का प्रमुख चैम्बर ऑफ ट्रेड है, जो निजी, सरकारी और सार्वजनिक क्षेत्रों में बड़ी माध्यम और छोटी इकाइयों का प्रतिनिधित्व करता है। मतलब इसका जो पूरा नाम है, ये पूरा नाम पूछा गया है कि इसका पूरा नाम है क्या, 104 नंबर में। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा जो डी वाला ऑप्शन है उसको नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर इसका आंसर बनेगा D number, the associated chambers of commerce and industries of Uttar Pradesh, इसका आंसर जाएगा डी नंबर, तो इसे नोट कर लीजिएगा, है ना, थोड़ा छोटा दिख रहा होगा। अब आइए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से कौन सी मुख्य एजेंसियों में से एक नहीं है जो उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज भंडारण में शामिल है। यहाँ पर ऐसी कौन सी एजेंसियां नहीं है जो कि उत्तर प्रदेश में भारी मात्रा में अनाज भंडारण में शामिल हैं, ये पूछा गया है। हम्म चलिए तो 105 का आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, ये आपके बी नंबर हो जाएगा। आपके एफ डी आई, देखिए 2018 वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया था, वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था एफ डी आई, ठीक है। एफ डी आई मतलब होता है उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं, है ना। किसी एक देश की कंपनी का दूसरे देश में निवेश किया जाता है तो उसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं, इसे एफ डी आई कहा जाता है, ठीक है ना। यह इसका संबंध अनाज भंडार से नहीं है, जबकि यहाँ पर भारतीय खाद्य निगम जो है, मतलब एफ सी आई है, सी डब्ल्यू डी है, है ना, ये सभी इसके लिए आपकी प्रसिद्ध है। क्लियर हो गया, नोट कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन आपका है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कृषि आर्थिक अनुसंधान केंद्र की रिपोर्ट 2014-15 के अनुसार उत्तर प्रदेश के बारे में कौन सा सच नहीं है, कौन सा सच नहीं है। और ये भी क्वेश्चन देख सकते हैं आपके ग्राम विकास अधिकारी अर्थात वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना।
तो देखिए 106 नंबर का आंसर क्या बन सकता है, तो यहाँ पर आंसर बन जाएगा बी नंबर। उत्तर प्रदेश में पाँच भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद संस्थान है, कह रहा है पाँच, तो भैया यहाँ पर पाँच नहीं है, अट्ठाईस कृषि विज्ञान केंद्र है। मतलब इसका आंसर जो आपका बी नंबर है वो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, तो आपका सच नहीं है। तो देखिए भाई यहाँ पर आपको दे दिया गया है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में उनहत्तर विज्ञान कृषि केंद्र निर्यातक आ, मतलब केंद्र कार्यरत हैं, ठीक है ना। और 2017-18 से 2019-20 के दौरान प्रदेश के ग्रामीण जिलों में 20 नए केंद्र खोलने का क्या है, प्रस्ताव है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर देखिए दिया गया है उत्तर प्रदेश के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पर बताइए, यहाँ पर दिया गया है उत्तर प्रदेश के लिए प्रसिद्ध है चुनार काली मिट्टी के लिए, हसुना मिट्टी के लिए, हलफ मिट्टी के लिए, उबैद मिट्टी के लिए। यहाँ पर तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर 107 नंबर में आंसर हो जाएगा ए नंबर। चुनार जो है आपकी काली मिट्टी के बर्तन के लिए, तो आंसर बन जाएगा ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो अब थोड़ा सा फास्ट हो जाते हैं, ठीक है ना, अब थोड़ा सा फास्ट तरीके से आएँगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ देख लीजिए यहाँ पर दो तीन पॉइंट होते हैं। काली मिट्टी को उत्तर प्रदेश में करेल के नाम से भी जाना जाता है और काली मिट्टी को अन्य नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना, कपास वाली मिट्टी, रेगुड़ मिट्टी के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस शहर में लकड़ी से बने तालबद्ध ढोलक बनाने की 300 से 300 इकाइयां आपकी हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ढोलक बनाने की आपसे इकाइयां पूछा गया है, तो आप बताइए कहाँ पर स्थित होंगी, कहाँ पर मिलेंगी आपकी ये जो इकाइयां हैं ढोलक बनाने की। चलिए सभी लोग तो जानते ही होंगे अमरोहा डिस्ट्रिक्ट है ना, अमरोहा को सभी लोग जानते हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा अमरोहा, जहाँ पर 300 से अधिक छोटी इकाइयां हैं और हर साल इस उद्योग से इस जिले में 48 करोड़ रुपए का कारोबार भी होता है, याद रखिए। और ये हुआ था किसके तहत, तो एक जनपद एक उत्पाद योजना के अंतर्गत अमरोहा के ढोलक का चुनाव किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि बदायूं अपने जरी बदायूं अपने जरी जरदोजी उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है। यह काम मुख्य रूप से बदायूं, बिसौली और दातागंज तहसील में किया जाता है। लगभग 35% परिवार इस उद्योग में या उस उद्योग में लगे हुए हैं। स्थानीय रूप से इस काम को भी कहा जाता है। तो ये जो काम है भाई, इसे क्या कहा जाता है, क्या नाम दिया जाएगा 109 नंबर में। देखो हमने कहा था ना कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ना आवश्यक होता है, क्यों? क्योंकि उसमें जो लैंग्वेज होती है वो कुछ एग्जाम के अकॉर्डिंग आती है, है ना। तो उससे क्या होता है कि हमको उसी के अकॉर्डिंग तैयारी भी करना होता है। तो इसे कहा जाता है क्या, नाइन का आंसर आ गया, लगभग कुछ लोगों का आया है। देखिए इसका आंसर हो जाएगा कार चोबी कहते हैं, क्या इसे कार चोबी कहते हैं। इसका ऑप्शन बनेगा डी नंबर हो जाएगा कार चौबी। कार चौबी बोलते हैं कासीदाकारी को, क्या बोलते हैं, कार चौबी बोलते हैं, कसीदाकारी को बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है कसीदाकारी, आंसर बनेगा क्या, यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा कसीदाकारी बनता है, उसे कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला विशिष्ट और उत्कृष्ट डिजाइनों वाले कालीनों के लिए उत्पादन और निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। जो आपके कालीन होती हैं, क्या होती हैं, कालीन होती हैं, उनके उत्पाद उसके निर्यात के लिए आपका है। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, चलिए तो देखो यहाँ पर आंसर हम्म। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं 110 नंबर का अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर क्या बन सकता है? यहाँ पर आंसर बन सकता है डी नंबर भदोही। याद रखिए भदोही जो है वो कालीन के लिए जाना जाता है। देखो हमने आपको ये बताया था कि जब आपका मेन आ जाए भदोही और मिर्जापुर तो सबसे पहला स्थान लगाना है भदोही को। भदोही अगर ऑप्शन में नहीं आता है तब आपको लगाना है किसको? मिर्जापुर, क्योंकि ये जो कालीन उद्योग होता है भदोही में भी होता है, मिर्जापुर में भी होता है, लेकिन सबसे ज्यादा देखा जाए तो आपके भदोही में ही होता है। इस कारण से ऑप्शन क्या जाना है आपको डी नंबर भदोही लगाना है। जब भदोही ना मिले तब आपको लगाना है मिर्जापुर लगाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी कंपनी उत्तर प्रदेश में विनिर्माण सेटअप नहीं है? विनिर्माण सेटअप नहीं है, यामाहा, होंडा, स्कोडा या टाटा मोटर्स। तो देखिए भाई यहाँ पर उत्तर प्रदेश में पूछा गया है तो आपका देखिए यामाहा भी है, होंडा भी है, टाटा मोटर्स है, लेकिन ये जो स्कोडा है, क्या भाई ये जो स्कोडा है ये आपका नहीं है। इसका मतलब है ऑप्शन आपका सी नंबर यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए यामाहा की जो आपके ग्रेटर नोएडा में आपकी एजेंसी है, होंडा की ग्रेटर नोएडा में है, टाटा मोटर्स लखनऊ की विनिर्माण इकाइयां कार्यरत हैं, है ना, जबकि स्कोडा की विनिर्माण इकाइयां कहाँ पर हैं? तो आपके महाराष्ट्र में है। कहाँ पर भाई? आपके महाराष्ट्र में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन, ये स्कोडा एक क्या है ना, एक जैसे गाड़ी है, होंडा की गाड़ी होती है, वैसे इसी प्रकार से स्कोडा भी एक क्या है, एजेंसी आपकी है, ठीक है ना, क्लियर है। उसी प्रकार जैसे गाड़ियां बनती है ना, तो गाड़ियों को नाम दे दिया है, होंडा गाड़ी है, है ना, अपाची गाड़ी है, पल्सर गाड़ी है, उसी हिसाब से ये भी एक क्या है, एजेंसी है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश का बुलंदशहर जिले में कौन सा स्थान चीनी मिट्टी की चीजों के लिए जाना जाता है? तो ये बताइएगा बुलंदशहर जिले में जो, जो स्थान है चीनी मिट्टी के लिए जाना जाता है, आपका जवाब दीजिएगा चीनी मिट्टी के लिए कौन सा बनेगा। चलिए ऑप्शन आ रहा है सी नंबर खुर्जा। तो देखिए आपका जवाब बिल्कुल सही है, आपका खुर्जा हो जाएगा, जो कि बुलंदशहर, बुलंदशहर जो है उसके पश्चिमी जिले में आपका है, ठीक है। यह चीनी मिट्टी के कलात्मक बर्तन बनाए जाते हैं, ठीक है। और देखिए खुर्जा से अगर हम बात करते हैं तो Bangladesh, France, Sri Lanka, Thailand, Singapore, Germany, Africa, England आदि देशों में पाटरी निर्यात किया जाता है, अर्थात इनका निर्यात किया जाता है ऐसे ऐसे देशों में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो ये बताइएगा चर्मोद्योग की राजधानी, देख सकते हैं ग्राम विकास अधिकारी वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो ये बताइएगा चर्मोद्योग के राजधानी के रूप में जाना जाता है किसे? 113 नंबर में। तो देखिए काफी लोग जवाब दे रहे हैं यहाँ पर आपका बी नंबर, यहाँ पर कानपुर हो जाएगा। याद रखिए जब उद्योग की बात करता है तो आपको बताना है यहाँ पर कानपुर बताना है, आगरा मत बताइएगा। किसको बताएंगे आप? कानपुर, कानपुर को बताएंगे, ठीक है ना, क्लियर हो गया। और कानपुर को पूर्व का मैनचेस्टर भी कहा जाता है, है ना, याद रखिएगा कानपुर को पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है। या उत्तर प्रदेश की वित्तीय और औद्योगिक राजधानी भी अगर क्वेश्चन पूछे उत्तर प्रदेश की वित्तीय या और औद्योगिक राजधानी कौन है, तो आपके कानपुर को ही कहा जाता है। उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखिए दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कांच की चूड़ियों और कांच से बनी वस्तुओं के उत्पादन के लिए जाना जाता है, ठीक है ना। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, चलिए यहाँ पर आपका अगर हम बात करते हैं तो भाई कांच की चूड़ियां है ना से बनी वस्तुओं के उत्पादन के लिए अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? 114 की अगर हम बात करते हैं तो आपका बी हो जाएगा, फिरोजाबाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? तो आपका फिरोजाबाद ऑप्शन आपका बी नंबर है राइट हो गया। सभी लोग जानते होंगे फिरोजाबाद को, है ना।
क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहे हैं मुरादाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? मुरादाबाद को नाम लोग जानते होंगे, मुरादाबाद जो जाना जाता है किसके लिए जाना जाता है? चलिए तो देखिए आपका आंसर यहाँ पर 115 नंबर में, 115 की अगर हम बात करते हैं तो मुरादाबाद जाना जाता है आपके धातु की कलाकृतियों के लिए। किसके? धातु की कलाकृतियों के लिए जाना जाता है। और आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर आपका राइट बन जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। हाँ देखिए अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर बात करें मुरादाबाद, तो ये उत्तर प्रदेश प्रांत का एक नगर है जो कि पीतल हस्तशिल्प निर्माण निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। रामगंगा नदी के तट पर स्थित मुरादाबाद पीतल पर की गई हस्तशिल्प के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। रामगंगा और गंगा यहाँ की दो प्रमुख नदियां हैं। रामगंगा के किनारे स्थित हाफिज साहब का मजार भी यहाँ देखने के योग्य होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश राज्य में इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना कहाँ की जा रही है? ये बताइए इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना कहाँ की जा रही है? चलिए तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा सोलह नंबर में। एक सोलह नंबर की अगर बात करते हैं तो याद रखिए ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर, यहाँ पर आपके नोएडा, ऑप्शन बी बनेगा, नोएडा हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ के जितने स्टूडेंट होते होंगे डेली गंगा नहाते होंगे, है ना, और इसके बाद तैयारी करते होंगे। चलिए उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अपने कास्ट बेल के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है? कास्ट बेल अर्थात धातु की जो घंटियां होती हैं उसके लिए प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो चलिए यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ये जसेलर, क्या है? जलेसर है, जलेसर। इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर जलेसर। अब देखिए भाई जलेसर है क्या? तो उत्तर प्रदेश का जलेसर शहर कास्ट बेल के लिए पूरे विश्व में विख्यात है। जलेसर उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में स्थित है, है ना। कहां पर है? इटावा जिले में, अर्थात उसके टाउन में स्थित है। यहाँ पर जलेसर ब्रास और पीतल उद्योग के लिए भी क्या है आपका प्रसिद्ध है। क्लियर है ना? क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है अलीगढ़ के लिए प्रसिद्ध है, आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? अलीगढ़ के लिए प्रसिद्ध है आपका, तो जवाब दीजिए क्या हो जाएगा? अलीगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर है। ये तालों के लिए जाना जाता है। किसके लिए? तालों के लिए जाना जाता है अलीगढ़, जो ताले के लिए है, ठीक है। और देख सकते हैं अलीगढ़ के जो ताले हैं दुनिया भर में निर्यात किए जाते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर एक पॉइंट आपसे दिया है कि 1870 में जॉनसन एंड कंपनी अलीगढ़ में स्थापित पहली अंग्रेजी लॉ कंपनी थी, ठीक है ना। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आ गया है कि उत्तर प्रदेश में किस जिले में, उत्तर प्रदेश में किस जिले में सर्वप्रथम सोलर ऊर्जा संयंत्र आरंभ किया गया था? सोलर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया आगरा, मथुरा, अलीगढ़ या सहारनपुर। इसका राइट आंसर, तो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ये शुरू किया गया आपके अलीगढ़ में। कहां पर? तो आपके अलीगढ़ में याद रखिए प्रथम सोलर ऊर्जा संयंत्र आपके उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में किया गया, ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका सी नंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? उत्तर प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? यहाँ पर आपको आंसर को बताना है, तो आंसर आपका हो जाएगा आपके उन्नीस ऑप्शन बनेगा यहाँ पर बी नंबर उन्नीस सौ तिरासी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका परिवहन से आ गया है। कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लखनऊ मेट्रो के प्रथम चरण में मेट्रो सेवा अक्टूबर 2016 में कहां से कहां तक चलाने की योजना थी? तो भाई ये क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था। याद रखिए प्रथम चरण की अगर हम बात करते हैं तो ये कहां से कहां तक आप चली थी, नोट कर लीजिएगा। इसका जो राइट आंसर है वो आपका क्या बन जाएगा? तो देखिए आपके जो है ट्रांसपोर्ट नगर है, क्या है भाई? ट्रांसपोर्ट नगर है, तो ट्रांसपोर्ट नगर से आपके चार भाग के बीच चलाई गई थी, याद रखिएगा, ठीक है ना। और इसकी अगर कुल लंबाई की अगर बात करें, लखनऊ की कुल परियोजना है वो तैंतीस, लगभग तैंतीस चौंतीस किलोमीटर के करीब है आपकी, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया भी गया होगा, यहाँ पर देखो दिया गया है लखनऊ मेट्रो परियोजना कुल लंबाई है तैंतीस दशमलव नौ सात छह किलोमीटर आपकी है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, माननीय मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव द्वारा सत्ताईस सितंबर दो हजार चौदह को लखनऊ मेट्रो योजना का शिलान्यास किया गया। प्रथम चरण से लखनऊ मेट्रो को कब शुरू किया गया था? तो डेट आपसे पूछ लिया गया है, अब आप बताइए डेट के अनुसार क्या हो सकता है, पंद्रह होगा या सोलह होगा, पंद्रह होगा या सोलह होगा, या जवाब दीजिएगा। चलिए जवाब दे रहे हैं यहाँ पर ए नंबर पंद्रह में, तो भाई पंद्रह में होगा या सोलह में हो, ये डेट बता दीजिए बस। चलिए 2015 कह रहे हैं भाई, 2015 नहीं है, अक्टूबर 2016 होगा, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर, अक्टूबर 2016 में शुभारंभ किया गया था, याद रखिएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, उत्तर प्रदेश में लखनऊ मेट्रो के प्रथम चरण में कहां से कहां तक मेट्रो का चालन प्रस्तावित था? तो ये बताइए, देख सकते हैं आपका आंसर 123 नंबर में, तो 123 का आंसर बन जाएगा सी नंबर, ये ट्रांसपोर्ट नगर से चार बाग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, जुलाई दो की स्थिति अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी ऊंचाई वाली सड़क कहां से कहां तक आपकी फैली हुई है? मतलब उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी और ऊंचाई वाली सड़क कहां से कहां तक आपकी फैली है? ग्राम विकास अधिकारी में क्वेश्चन अर्थात वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा गया था। देखो ऐसे क्वेश्चन आपके मिलते हैं, आप मत सोचिए कि बहुत सरल क्वेश्चन मिल जाते हैं, तो कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन मिलते हैं। तो ये है आपका यूपी ग्रेड से गाजियाबाद में जो आपका राजनगर से इसका विस्तार है, ठीक है। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर बी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश राज्य में यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित किन दो शहरों को जोड़ने के लिए बनाया गया है? यमुना एक्सप्रेसवे आपसे पूछा गया है, और इसको जो बनाया गया है, इसको जो बनाया गया है कहां से कहां को जोड़ने के लिए बनाया गया है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आगरा और नोएडा। याद रखिए आगरा और नोएडा से बनाने के लिए, जोड़ने के लिए यमुना एक्सप्रेस आपका तैयार किया गया है। ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। और देख सकते हैं कि छह लेन की सड़क का निर्माण आपका हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार की यमुना एक्सप्रेसवे का उद्घाटन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव द्वारा कब किया गया था? चलिए यहाँ पर बताइए तो क्या हो सकता है? तो याद रखिए इसका उद्घाटन नौ अगस्त दो हजार बारह को किया गया था, नौ अगस्त दो हज़ार बारह को किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट आपके रहे थे रेल सड़क योजना से। अब यहाँ पर जनजातियों से क्वेश्चन आपके सामने आ गए हैं, तो थोड़ा अब आपको थोड़ा सरल लगेंगे, है ना। यहाँ पर देखो दिया गया है कि क्रांति से भारत विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन देश बन गया है। अब आपको बताइए, अब आपको ये बताना है कि कौन सी क्रांति से दुग्ध उत्पादन संबंधित है, कौन सी क्रांति से? तो आप कहेंगे कि श्वेत क्रांति जो संबंधित है वो आपके दुग्ध उत्पादन से है, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश के अधिसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल नहीं है? मतलब अनुसूची, जो आपकी अनुसूचित जनजाति है वो उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जनजाति में शामिल नहीं है। तो देखो भाई यहाँ पर आपका राजी भी है, है ना, राजी खुशी से रहते हैं, थारू भी है, बुक्सा भी है, लेकिन तड़वी याद रखिए, तड़वी इसमें से आपके शामिल नहीं है, याद रखिए, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? दीपावली में शोक के रूप में मनाती है, इनमें से कौन सी जनजाति है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ये है आपकी थारू जनजाति, याद रखिए थारू जनजाति है, ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर हो जाएगा। ये मुख्य रूप से उत्तरांचल और आपके नेपाल के दक्षिण भाग में हिमालय के तराई क्षेत्र में आपकी पाई जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि राधा के जन्म स्थान के रूप में निम्नलिखित में से किस स्थान को जाना जाता है? चलिए आप सभी को पता होगा कि राधा का जो जन्म स्थान है वो भाई क्या है, आप लोग बताइएगा, राधा का जन्म स्थान क्या बनेगा? चलिए ऑप्शन डी रहे हैं, कह रहे हैं बरसाना है, बरसाना होगा पक्का। चलिए पक्का आंसर है तो आंसर आपका डी हो जाएगा, बरसाना है, याद रखिएगा बरसाना, ठीक है ना, राधा जी का जन्म बरसाना है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है और क्वेश्चन आ गया है, उत्तर प्रदेश में यूपी पर्यटन द्वारा बुंदेलखंड सर्किट में निम्नलिखित में से कौन से गंतव्य शामिल है? अर्थात जो बुंदेलखंड सर्किट है, तो बुंदेलखंड सर्किट में हमका कौन कौन से मिल जाते हैं? तो देखिए यहाँ पर आपका बितूर हो गया, चित्रकूट हो गया, झांसी, कलिंजर, महोबा, याद रखिएगा बितूर, चित्रकूट, झांसी, कलिंजर, महोबा, ये बुंदेलखंड सर्किट में अंतर्गत आपके आते हैं, ठीक है ना। अब इलाहाबाद लगाओगे तो क्या इलाहाबाद में पानी की कमी है क्या? आप बताइए इलाहाबाद में क्या पानी की कमी है क्या? मतलब ये बुंदेलखंड थोड़ा सूखा क्षेत्र माना जाता है, ठीक है, सूखा क्षेत्र माना जाता है और यहाँ पर पानी लाने के लिए कई प्रकार की योजनाएँ भी चलाई गई थी, है ना। तो इस कारण से देखिए ये वाला जो सबसे नीचे है आपके पहाड़ी एरिया में जो आपके एमपी से जुड़े हुए आपके क्षेत्र हैं, तो ये है आपकी कौन, बितूर, चित्रकूट, झांसी, कलिंजर, महोबा वाला क्षेत्र है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है देखिए इसमें आपसे दिया गया है सुगमता से भ्रमण कर सकते हैं पर्यटन सर्किट में, बुंदेलखंड सर्किट के अंदर बिठूर, चित्रकूट, बिठूर, चित्रकूट, झांसी, कलिंजर, महोबा, मतलब ये क्या है, भ्रमण सर्किट के लिए पर्यटन सर्किट था, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जिला मुख्यालय बलिया शहर महर्षि का जन्म स्थान और कर्म स्थान माना जाता है। अर्थात ये जो बलिया है, अर्थात ये जो बलिया है वो किसके लिए जाना जाता है, किसके जन्म है, वहां पर किसका जन्म हुआ, किसका कर्म स्थान है। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो एक ऋषि थे आपकी भृगु ऋषि, है ना, तो भृगु ऋषि आपके कहाँ, तो बलिया शहर ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में से आपका कौन नहीं है, जवाब दीजिएगा। देखो एक पॉइंट आपको पढ़ने को मिलेगा, बलिया शहर, और ये गाजीपुर जिले का ही हिस्सा था, लेकिन 1 नवंबर अठारह सौ उनसठ में इसे अलग करके एक नया जिला बना दिया गया था। अर्थात ये बलिया और जो आपके ये थे गाजीपुर, ये आपके जुड़े हुए थे, लेकिन बाद में इनको कुछ समय पहले इसे हटा दिया गया, ठीक है। यहाँ पर देखो क्वेश्चन दिया है, इनमें से क्या उत्तर प्रदेश में नहीं है।
उत्तर प्रदेश में नहीं है। अब आप जवाब दीजिएगा। विश्वनाथ मंदिर, अस्सी घाट मंदिर, आगरा की किला, विक्टोरिया मेमोरियल। तो आप लोग बताइए, आप लोग बताइएगा कि विक्टोरिया मेमोरियल क्या आपके यूपी में है क्या? यूपी में तो है नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी नंबर, विक्टोरिया मेमोरियल। ये कोलकाता में स्थित है, है ना। ये इनका निर्माण रानी विक्टोरिया के 25 वर्ष के शासन के काल, मतलब उनके याद करने के काल में ये बनाया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस शहर में है? ये आपके 2019 में क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए भाई, रूमी दरवाजा की अगर हम बात करते हैं, रूमी दरवाजा की अगर हम बात करें तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? चलिए, रूमी दरवाजा आपके कहाँ पर है? आपके याद रखिएगा लखनऊ में है। कहाँ पर है? लखनऊ में है, याद रखिएगा। तुर्किश गेटवे उपनाम से प्रसिद्ध है। ये जो रूमी दरवाजा है इसको हम लोग तुर्किश गेटवे के नाम से भी जानते हैं। अगर क्वेश्चन पूछे कि तुर्किश गेटवे कहाँ पर है तो आपका लखनऊ में जो रूमी दरवाजा है उसी का नाम है, याद रखिएगा, ठीक है ना। निर्माण देख सकते हैं अकाल राहत प्रोजेक्ट के अंतर्गत आपके नवाब आसफ दौला ने करवाया था, आपके सत्रह सौ छियासी में करवाया था, ठीक है ना, ताकि रोजगार मिल सके लोगों को। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में किछौछा दरगाह शरीफ स्थित है? यहाँ पर बताइएगा उत्तर प्रदेश के किस जिले में किछौछा दरगाह शरीफ स्थित है। 2018 वीडियो एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आपका आंसर क्या हो जाएगा। देखो हमने बताया है कि आप लोग परेशान मत होइए, आप ही बताइए हर एक एग्जाम में UPGK आती है कि नहीं आती है? हर एक एग्जाम में UPGK आती है, चाहे कोई भी एग्जाम हो आपका यूपी से रिलेटेड अगर है तो आपका UPGK तो आती है, तो भैया आपको तो पढ़ना ही पड़ेगा, है ना। तो भाई आपको पढ़ना ही पड़ेगा, तो आप लोग पढ़ते रहिए, उसमें क्या टेंशन है। तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा कि किछौछा दरगाह है आपके आपके अंबेडकर नगर में है, याद रखिए। किछौछा शरीफ प्रसिद्ध सूफी संत थे सैयद मखदूम अशरफ जहांगीर, ये साहब की दरगाह के नाम से भी जाना जाता है। अर्थात ये जो आपकी किछौछा दरगाह है ये आपके मखदूम अशरफ जहांगीर साहब की दरगाह के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर देखिए टांडा जिला आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं? यहाँ पर टांडा जो एनटीपीसी, यहाँ पर टांडा में एनटीपीसी की एक इकाई है, तो तहसील के किछौछा शरीफ को अपना आध्यात्मिक केंद्र बनाया था, ठीक है। और यहाँ पर हर साल क्या होता है कि उनकी दरगाह में हर साल मुहर्रम के महीने में लाखों लोग उनकी मजार पर मन्नत लेकर आते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से किस शहर में कुंभ मेला लगता है? तो भाई किस शहर में है तो ये तो सभी को पता होगा, है ना। यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी नंबर इलाहाबाद में। इतने छोटे छोटे क्वेश्चन भी नहीं पूछना चाहिए लोगों से। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश राज्य में गढ़ मेला प्रतिवर्ष कहाँ पर आयोजित किया जाता है? गढ़ मेला कहाँ पर होता है? तो गढ़ से गढ़, गढ़ से गढ़ मुक्तेश्वर, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा, गढ़ मुक्तेश्वर हो जाएगा, जो कि देख सकते हैं कहाँ पड़ता है, आपके हापुड़ में पड़ता है। ये कहाँ पड़ता है? आपके हापुड़ में पड़ता है। यहाँ गंगा जी का मंदिर है, यहाँ गंगा जी का मंदिर है जिसके स्थान पर प्रतिवर्ष गढ़ का मेला आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में एक साल में सबसे अधिक मेले कहाँ लगते हैं? आपके छियासी मेले लगते हैं मथुरा में, ठीक है। और इलाहाबाद का कुंभ मेला देश का ही नहीं पूरे विश्व का सबसे बड़ा मेला माना जाता है, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि भव्य जैन स्तूप के अवशेष को कंकाली टीला के पास खोदकर निकाला गया, जो कि स्थित है। जैन स्तूप जो आपका दिया है, भव्य जैन स्तूप, है ना, ये कहाँ पर स्थित है, जवाब दीजिएगा। और इसके जो कंकाल है वो आपके निकाले गए हैं, है ना, तो ये बताइए कहाँ पर है आपका। चलिए अड़तीस को ऑप्शन आ रहा है सी नंबर, ये है आपके कहां पर भाई, मथुरा में है। इसका आंसर बनेगा सी नंबर हो जाएगा कि कंकाली टीला मथुरा में स्थित है, एक टीला है, इस टीले पर कंकाली देवी का मंदिर है। देखिए इस टीले में कंकाली देवी का मंदिर है, इसलिए इसका नाम कंकाली टीला है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है जौनपुर में द्वारा निर्मित अटाला मस्जिद अन्य मस्जिदों के निर्माण के लिए एक मिसाल बन गई है। तो ये बताइएगा कि ये जो जौनपुर की मस्जिद है इसका निर्माण जो करवाया वो किसने करवाया, यहाँ पर आपको जवाब देना है। जो लोग पहली बार जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक भी करिएगा और पसंद आ रहा है तो वीडियो को यहाँ पर कह सकते हैं लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। चलिए बताइएगा यहाँ पर आपका एक सौ उनतालीस नंबर में, तो एक सौ उनतालीस का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर बी नंबर कह रहे हैं इब्राहिम। देखिए आपका जवाब बिल्कुल सही है, इब्राहिम सरकी ने करवाया था आपकी अटाला मस्जिद, जो कि आपका एक काफी पर्यटन स्थल आपका है। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जौनपुर को सिराज हिंद के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया, उत्तर प्रदेश के किस शहर में आपको निम्नलिखित में से राजसी घाट मिलेंगे, अस्सी घाट मिलेंगे, मणिकर्णिका घाट मिलेंगे और हरिश्चंद्र घाट मिलेंगे। तो ये बताइए घाट कहाँ मिलेंगे। तो आपको भाई यहाँ पर ये सरल हो गया, क्यों, अस्सी घाट आपने पढ़ा है, अगर अस्सी घाट ना पढ़े होते तो ये क्वेश्चन तो आपका गलत हो सकता था। अब यहाँ पर देखिए आपके अस्सी घाट है ना, और यहाँ पर देख सकते हैं मणिकर्णिका घाट, हरिश्चंद्र घाट, ये सब कहाँ मिलते हैं। तो आपका आंसर क्या होगा, बी नंबर आपकी वाराणसी में है, याद रखिएगा वाराणसी में होगा। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को घाटों का शहर भी कहा जाता है। यहाँ पर अस्सी घाट, मणिकर्णिका घाट, दशाश्वमेध घाट, है ना, हरिश्चंद्र घाट आदि मिलते हैं। उत्तर दिशा में राजा घाट से प्रारंभ होकर दक्षिण में अस्सी घाट तक ये फैला हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या है प्रसिद्ध बांके बिहारी मंदिर उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है। प्रसिद्ध बांके बिहारी जो मंदिर है ये उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। तो चलिए आपका राइट आंसर ऑप्शन आ रहा है सी नंबर आपके वृंदावन है। याद रखिए कि बांके बिहारी मंदिर मथुरा जिले के वृंदावन धाम में रमण तेरी पर स्थित है और यह भारत के प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिरों में एक आपका है, ठीक है। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया। देखिए काशी विश्वनाथ मंदिर आपके वाराणसी में आप लोग जानते हैं, सारनाथ भी जानते हैं कि बौद्ध तीर्थ स्थल आपका है, और आगरा में ताजमहल कैलाश मिला ये आप लोग जानते हैं। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर दिया गया है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में ग्यारह मंजिला पागल, पागल बाबा मंदिर मिलेगा। यहाँ पर बताइए उत्तर प्रदेश के किस शहर में ग्यारह मंजिला पागल बाबा मंदिर मिलेगा, ये कहां पर मिलेगा, इसका राइट आंसर दीजिएगा। इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। फिर आज की क्लास में रखते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम।